हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए बहुत बड़ी और बहुत ही अच्छी नोटिफिकेशन लेके आ रहे हैं और ये निकल के आ रही है GACL की तरफ से। काफ़ी बड़ी और काफ़ी अच्छी कंपनी है। यहाँ पे से सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के लिए जॉब recruitment निकल के आ रही है। सबसे अच्छी बात यह है कि डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही एलिजिबल है, कोई एग्जाम कोई फीस नहीं रखी गई है। इसके लिए आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं। ये थोड़ी डिफरेंट नोटिफिकेशन है, इसीलिए इसको इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वरना हर चीज़ आपको समझ में नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है AD Singh and I welcome you all on my channel Civil Engineering Destination and ISO certified channel. For regular job updates आप हमें SUBSCRIBE कर सकते हैं और आप हमें सारे ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी फॉलो कर सकते हैं। सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आपने अगर हमें इंस्टाग्राम और अभी तक Facebook पे फॉलो नहीं किया तो आप प्लीज़ कर लीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दोस्तों, कल मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाई थी जो हमारा सेकंड चैनल है, जहाँ पे मैंने आपको फ्रॉड अलर्ट के बारे में बताया था कि आखिर जो जॉब कंसल्टेंसीज होती हैं वहाँ पे स्टूडेंट्स से कैसे फ्रॉड हो जा फ्रॉड किया जाता है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो जाके प्लीज़ उसे देख लीजिए, लिंक मैं उसके नीचे डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है अगर आपको नहीं पता इन सब स्कैम्स के बारे में तो। आ, बात कर लेते हैं थोड़ी सी आज की recruitment के बारे में। तो बेसिकली ये निकल के आ रही है GACL की तरफ से, यानी कि Gujarat Alkalies and Chemicals Limited. Basically ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि जिसे Gujarat सरकार के अंडर ये आती है, ठीक है। काफ़ी बड़ी और काफ़ी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है। अब या ये थोड़ी सी इसकी बहुत ही अलग और डिफरेंट टाइप की नोटिफिकेशन है। सच बताऊं तो काफ़ी काफ़ी डिफरेंट नोटिफिकेशन है। यहाँ पे इसका एज सच कुछ ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है। यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आपको डायरेक्ट इसके करियर सेक्शन में जाना है। जब आप इनके करियर सेक्शन में जाते हो तो इस समय जितनी भी पोस्टें हैं सब आपके सामने खुल के आ जाएंगी। यहाँ के ऑफिशियल नोटिफिकेशन के नाम पे ये बस एक कटिंग है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये बेसिकली आप देख सकते हो कि यहाँ पे recruitment निकल के आ रही है APPRENTICESHIP की पोस्ट के लिए, ग्रेजुएट और डिप्लोमा अप्रेंटिस की यहाँ पे पोस्ट निकल के आ रही है। इसका बस एक यही नोटिफिकेशन है, इसके अलावा इसका कोई और ऑफिशियल डिटेल्ड नोटिफिकेशन नहीं है, बस यही है जो है। मैं थोड़ा थोड़ी आपको बता देना चाहता हूँ तो अम, यहाँ पे जो पोस्टें निकल के आ रही हैं वो यहाँ पे बेसिकली ग्रेजुएट इंजीनियर और डिप्लोमा इंजीनियर दोनों के लिए ही वैकेंसी है। अगर आपने BE BTech in civil engineering कर रखा है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, और इसके अलावा अगर आपने डिप्लोमा इन civil engineering कर रखा है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वाले भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी जॉब लोकेशन बड़ौदा रहने वाली है, Gujarat रहने वाली है। मात्र दस दिन के लिए इसका फॉर्म बस भरना भरना स्टार्ट हुआ है। इस इसकी ओपन डेट 16 मार्च 2021 है और इसकी लास्ट डेट 28 मार्च 2021 रखी गई है।
बाकी इसकी एज सच कुछ और स्टाइफन कितनी मिलेगी वो सब जानकारी हमें नहीं दी गई है। जिस भी पोस्ट के लिए हम अप्लाई करना चाहते हैं हमें बस उसके सामने आके यहाँ पे क्लिक, यहाँ पे डिटेल्स पे एक बार क्लिक कर देना है, तो हमें इसकी थोड़ी बहुत नोटिफिकेशन, थोड़ी बहुत जानकारी जो होती है वो बेसिकली खुल के आ जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हो ये पोस्ट है ग्रेजुएट इंजीनियर civil engineer, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली अगर आपने फुल टाइम अभी ई बी टेक कर रखा है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो। एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपकी एज लिमिट 25 साल से कम होनी चाहिए। इसके अलावा जो आपका सी जी पी ए है वो आपके लास्ट टू सेमेस्टर में 60% का रहना चाहिए, ठीक है। ये बात इन्होंने यहाँ पे साफ साफ बता रखी है कि आपकी पिछले के दो साल में आपका सी जी पी ए 60% से ज्यादा होना चाहिए। बस इतनी ही जानकारी अभी इन्होंने दी गई है। अब यहाँ का फॉर्म भरने के लिए थोड़ी सी अजीब बात यह है कि जब मैं इसका फॉर्म भरने जाता हूँ तो बेसिकली यहाँ पे आपको सबसे पहले जाके अप्लाई पे क्लिक कर देना है। जब आप अप्लाई करते हो तो आपको यहाँ पे आपके अपना रजिस्टर कर लेना है अगर आप यहाँ पे करना चाहते हो तो, ठीक है। और र, र, रजिस्टर करने के बाद आपके सामने एक recruitment पोर्टल खुल के आ जाएगा। वहाँ पे जब आप जाके अप्लाई करते हो, जब अपना फॉर्म भरते हो तो इन्होंने एक्सपीरियंस भी मांग लिया गया है। अभी एक बहुत ही अजीब पोस्ट, अजीब बात है कि वो एक्सपीरियंस का सेक्शन स्किप नहीं हो रहा है। यूजुअली APPRENTICESHIP में एक्सपीरियंस नहीं मांगा जाता है भाई, तभी वो APPRENTICESHIP है, बट यहाँ पे इन्होंने एक्सपीरियंस मांग लिया है। आ, तो वो चीज़ थोड़ी मुझे आ, आ, अजीब लगी, ठीक है, इसलिए वो आप लोग थोड़ा अपने हिसाब से देख लीजिएगा। बाकी आपसे वो ये आपसे फॉर्म में दो लोगों का रेफरेंस भी मांगेगा, तो आपके कोई भी दो जानने वाले दो टीचर्स का आप यहाँ पे रेफरेंस दे सकते हैं। एलिजिबिलिटी यहाँ पे आप ऑल ओवर इंडिया है। Selection procedure as per this notification मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे आपको डायरेक्ट शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। देखो साफ साफ लिखा है, candidate will be shortlisted on the basis of per percentage obtained during the respective qualification। तो ये बेसिकली यहाँ पे इसका सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है। और तो पोस्ट ठीक ठाक है और स्टाइफन कितनी मिलेगी ये चीज़ भी अभी क्लियर नहीं है। नंबर ऑफ पोस्टें भी अभी कुछ क्लियर नहीं है और ज़्यादातर जानकारी यहाँ पे क्लियर नहीं है। बट जो जो Gujarat वाले हैं वो यहाँ पे चाहो तो भर सकते हैं। पोस्ट तो खैर काफ़ी अच्छी है, कंपनी भी काफ़ी अच्छी है। तो I hope मैंने इसकी हर एक चीज़ आपको बता दी होगी, समझा दी होगी। तो फिलहाल आज के लिए अभी के लिए इतना ही। So thank you and God bless all of you.